हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel airforce navy study पर। तो airforce XY group के आप सभी पता है कैंडिडेट्स एग्ज़ाम दे चुके हैं और 12 से 18 जुलाई को आपका एग्ज़ाम था। तो सभी के दिमाग में एक चीज़ है कि इंडियन एयरफोर्स का रिजल्ट कब आएगा, ठीक है। इसके बारे में आपसे पूरा क्लियर डिस्कशन करेंगे, विद प्रूफ आपसे डिस्कशन करेंगे कि आपका रिजल्ट कब आएगा। दूसरी कंडीशन में airforce XY group की आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहेगी, ज़्यादा जाएगी या कम जाएगी, इसके बारे में भी पूरा आपसे डिस्कशन यहाँ पर करने वाले हैं। तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहे, ज़्यादा टाइम आपसे नहीं लेंगे। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और इसके साथ ही आपका कोई भी कमेंट है airforce XY group से रिलेटेड तो नीचे आप कमेंट कर सकते हो, आपकी क्यूरी पूरी सोल्व करने की कोशिश की जाएगी। जैसा कि थोड़ा सा यहाँ पर देखते हैं, फिर आगे वीडियो में आपको क्लियर सारी चीज़ें एक्सप्लेन होगी। मैं मेन है कि आप वीडियो क्लियर देखा करें। सबसे पहले आपको पता है कि ये आपका जो यहाँ पर ऑनलाइन एग्ज़ाम डेट 18 अप्रैल से 22 अप्रैल, लेकिन कोविड की वजह से खिसक कर ये 12 से बारह से 18 जुलाई हो गई थी, आप सभी को पता है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन डेट इसकी 22 जनवरी से 7 फरवरी तक थी, ठीक है। ये आपको बता देता हूँ। नीचे की तरफ हम डिस्कशन करेंगे क्योंकि आपका एग्ज़ाम हो चुका है। अब एग्ज़ाम हो चुका है एक्स वाई ग्रुप का, तो यहाँ पर हम डिस्कशन करेंगे फेस फर्स्ट, यानी कि आप फेस फर्स्ट का आपका रिजल्ट कब आएगा और फेज सेकंड के लिए बच्चे प्रिपेयर कब होंगे। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम डिस्कशन आपसे करने वाले हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो पॉइंट आपके पास सत्रह नंबर पॉइंट दिखाया गया है उसके बारे में हम डिस्कशन कर रहे हैं। यहाँ पर दिखाया है candidates are the qualify in each paper, ठीक है, यानी कि सारे कैंडिडेट्स को ध्यान रखना है कि आपको प्रत्येक पेपर में यहाँ पर क्वालिफाइंग रहना है। इंग्लिश में, फिजिक्स में, मैथ में, जो कि आपका एक्स ग्रुप का होगा, और इसके साथ ही वाई ग्रुप की बात करें तो रागा और आपका इंग्लिश रहेगा। यहाँ पर देखिए फेज फर्स्ट में रिजल्ट आएगा, उसके बाद जो कैंडिडेट्स है शॉर्ट लिस्टेड किए जाएंगे फेज सेकंड के लिए, और परफॉर्मेंस ऑफ फेज फर्स्ट आपका ऑनलाइन टेस्ट में कितने मार्क्स है उसकी परफॉर्मेंस के हिसाब से होगा। और यहाँ पर देखिए ये दिया गया है will be updated on airman selection की जो ऑफिशियल साइट है सी डी एस ई पर within one month from the date of online exam, यानी कि आपके एक मंथ के अंदर अंदर आपका फेज फर्स्ट का रिजल्ट आपका हाथ में होगा। और कब, जब आपका एग्ज़ाम हुआ है उसके वन मंथ के अंदर अंदर, यानी कि आपका एग्ज़ाम 12 से 18 जुलाई को आपका एग्ज़ाम हुआ है, यानी मैं इसमें प्लस एक मंथ जोड़ देता हूं तो आप मान सकते हैं कि ये आपके अगस्त में किसने चल जाएगा, मान लेते हैं 12 अगस्त को चल जाएगा, ठीक है, 12 अगस्त, राइट। लेकिन आप यहाँ पर माने 12 अगस्त माने तो हम कह सकते हैं कि आपका जो एयरफोर्स का एग्ज़ाम रिजल्ट है आपका मिनिमम यदि बात करें, क्योंकि एक महीने के अंदर अंदर आता है। कहीं पिछली बार क्या हुआ था जब ऑनलाइन एग्ज़ाम हुआ था तो आपका रिजल्ट कब आ लिया था कि ये एक मंथ बोलते हैं, यानी कि एक मंथ के अंदर अंदर बोलते हैं, तो 25 डेज़ के अंदर आपका रिजल्ट आ चुका था। तो इसी प्रकार इसका रिजल्ट है वो आपका 25 डेज़ के अंतर्गत आने की संभावना है, तो आपको तैयार रहना है।
कि 5 से 10 अगस्त तक, ठीक है, आपको ध्यान रखना है कि 5 से 10 अगस्त तक के बीच में आपका रिजल्ट है वो आपका मिल जाएगा airforce x Y group का, ठीक है। तो सारी चीज़ें समझ चुके होंगे। कुछ इन एयरफोर्स में सॉरी बच्चे जब जाते हैं गूगल पर सर्च करते हैं क्रोम ब्राउज़र पर airforce x Y group का रिजल्ट कब आएगा, तो उसमें भी कुछ शॉर्ट नोटिस दिए गए हैं, उसके बारे में भी आपसे डिस्कशन करने वाला हूँ। तो देखिए कई कैंडिडेट्स क्या करते हैं, गूगल पर आ जाते हैं और गूगल पर सिंपल सी बात है, आप यहाँ पर सर्च करेंगे। सर्च करने पर नीचे की तरफ जाते हैं तो आपके पास आ जाता है airforce x Y group, यहाँ पर रिजल्ट डेट 2021। आपको सिंपल यहाँ पर क्या करना है, क्लिक करना है, जो कि यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने पर आपके सामने कोई भी एक प्राइवेट साइट है उसने यहाँ पर डाटा दिया है कि आपका जो रिजल्ट है वो लगभग कब आ जाएगा, 14 अगस्त, यानी कि 14 अगस्त से बिफोर पहले आ जाएगा टेंटेटिव, यानी कि ये पूरी संभावित डेट यहाँ पर है। यानी कि हमने कह दिया कि 5 से 10 अगस्त तक आपका रिजल्ट है वो आ जाएगा, क्योंकि पिछले प्रीवियस डाटा के हिसाब से देखें। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट डिस्कशन करते हैं कि एक्स वाई ग्रुप की कट ऑफ है वो आपकी क्या जाएगी शॉर्ट वे में। देखिए सबसे पहले डिस्कशन करें तो आप यहाँ पर देखेंगे जो नवंबर में एयरफोर्स का एग्ज़ाम हुआ था, यानी कि 2020 नवंबर में आप सभी को पता है एग्ज़ाम हुआ था, तो उसकी कट ऑफ है किसी ने अनुमान नहीं लगाया था, उसकी cut off X Y group की दोनों एक्स की ज़्यादा गई थी, वाई की फिर भी कम ही गई थी। एक्स की उस समय कट ऑफ 43 गई थी 70 में से, वाई की कट ऑफ है वो 29.25 गई थी आउट ऑफ 50 में से। वहाँ पर वाई की कट ऑफ कम जाने का कारण आप सभी को पता था कि या तो किसी पार्ट में रीजनिंग ज़्यादा टफ आ रही थी या किसी पार्ट में क्या आ रहा था, आपकी मैथ है वो लार्ज कर दी जा रही थी। यहाँ टफ नहीं थी, थोड़ा लेंथ ही बना दिया गया था, ये बात ध्यान रखना है। एक्स ग्रुप का पेपर बिल्कुल ईजी था, तो इस कारण से उसकी कट ऑफ ज़्यादा गई। इससे पहले हम यदि डिस्कशन करें, इससे पहले यानी कि 2019 का, यानी कि zero two two zero one nine जो आपका बैच था उसके बारे में बात करें, क्योंकि ये 2020 वाला बैच था और 2019 वाले बैच की बात करें, उससे इससे पहले जो ऑनलाइन एग्जाम आपका हुआ था तो उस समय आपकी कट ऑफ कितनी गई थी, एक्स ग्रुप की कट ऑफ ओनली 28, वाई ग्रुप की कट ऑफ आपकी 33 गई थी, राइट। उस समय आपकी ये कट ऑफ थी। लेकिन जब ये आपका एग्ज़ाम हुआ था 2019 में zero two two zero two batch के लिए, और ये आपका एग्ज़ाम 2020 में हुआ था, ठीक है, वो 2019 का था, ये 2020 में हुआ, इसमें आपकी क्या बढ़ा, कट ऑफ है वो बढ़ी थी एक्स ग्रुप की, वाई की घटी थी। अब यहाँ पर देखिए एक बात मैं बता देता हूँ कि आप एनडीए की कट ऑफ के बारे में डिस्कशन करें, चाहे एयरफोर्स की कट ऑफ के बारे में डिस्कशन करें, चाहे नेवी की डिस्कशन करें, आपने यदि पिछले 2-3 साल से जो भी कैंडिडेट्स एग्जाम दे रहे होंगे उन्होंने एक बार पता होगा कि साल में 2 बार इनके एग्जाम कंडक्ट कराए जाते हैं, राइट। अब एक बार तो कट ऑफ आपकी हाई जाती है और एक बार कट ऑफ है आपकी क्या जाती है, नॉर्मल जाती है। आप ये कट ऑफ क्यों नॉर्मल जाती है, क्यों हाई जाती है, इसके बारे में हम डिस्कशन करें। सबसे पहले जब कैंडिडेट्स, पहले कैंडिडेट्स जो ट्वेल्थ पास होता है वो सबसे पहले ऑनलाइन फॉर्म भरता है, उस समय की बात करें तो आपकी कट ऑफ कम जाती है। जब वो कैंडिडेट्स दोबारा से ऑनलाइन फॉर्म भरता है तो उस समय कट ऑफ हाई जाती है, ठीक है, क्योंकि वो प्रिपरेशन है, उन कैंडिडेट्स तैयारी करने लग जाते हैं, एक डेढ़ लाख जो भी कैंडिडेट्स है फर्स्ट पेपर का अनुभव हो जाता है। तो इस कारण से हमेशा ये डाटा एक बार अप, एक बार डाउन, एक बार अप, एक बार डाउन जाता रहता है। यहाँ पर शॉर्ट वे में डिस्कशन करें, कई बच्चे क्या कर रहे हैं, गूगल पर सीधा जा रहे हैं और यहाँ पर सर्च मार रहे हैं कि airforce x Y group की एक्सपेक्टेड कट ऑफ है 2021 बैच के लिए क्या रहेगी। तो यहाँ पर देखिए कट ऑफ क्या रहेगी, एक साइट ने बता रखा है कि एक्स ग्रुप की जो आपकी कट ऑफ है वो लगभग थर्टी नाइन पॉइंट फाइव रहेगी 70 में से, और वाई ग्रुप की कट ऑफ जो आपकी रहने वाली है वो 30 रहने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए वाई ग्रुप की कट ऑफ के बारे में हम डिस्कशन करें तो आपकी वाई ग्रुप की अब की बार की जो कट ऑफ जा सकती है वो आपको ध्यान रखना है वो 31 से 33, ठीक है, फिर से उसी कट ऑफ को छूने की कोशिश करेगी, क्योंकि जो पिछला एग्जाम यानी कि पिछले एग्जाम में थोड़ा वहाँ पर लेंथी एग्जाम था वाई ग्रुप का, लेकिन फिर भी उससे पिछले की तरफ देखें तो 33 तक जाने की यहाँ पर चांसेस बनते हैं। वाई ग्रुप की कट ऑफ है बढ़ने के चांसेस है, एक्स ग्रुप की यहाँ पर कट ऑफ है वो ध्यान रखना घटने के चांसेस है, यानी कि 3-4 नंबर आपकी घट सकती है, ठीक है। क्योंकि मैं इससे भी पहले यानी कि दो zero one two zero two two batch की बात करूं तो उस कंडीशन में क्या हुआ था कि आपकी कट ऑफ एक्स ग्रुप की 32 गई थी, आपको पता है फर्स्ट फेज के लिए। उसके बाद कट ऑफ डाउन हो गई थी zero two two zero two two batch के लिए, जो कि 28 गई थी, यानी कि सीधा 3-4 नंबर कट ऑफ है वो डाउन जाती है। तो 43 का एनालिसिस है और ये डाउन होकर आपकी 38 तक जा सकती है। एक्स ग्रुप की कट ऑफ कितनी जा सकती है, 38 तक जा सकती है। कट ऑफ डाउन होगी एक्स ग्रुप की, वाई ग्रुप की कट ऑफ बढ़ेगी, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। तो मेरे हिसाब से सारा डाटा आपको समझ चुके होंगे, पूरा वीडियो में क्लियर सारी चीज़ें एनालिसिस कर दी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।